नमस्कार आप देख रहें न्यूज नाइन भारत और मैं हूँ आपके साथ अशोग चम्हान देश और दुनिया की तमाम ख़बरों पर आये डालते हैं एक नजर आग जली से कई एकड़गेहों की फसल जल कर बर्बात कपरवार छेत्र नौक्टोला निवासी जाबर यादाओ सुरेश यादाओ रामसूरत यादाओ मिरचा यादाओ मुलूर मिसरा छेदी मिसरा प्रभू यादाओ राज़ेन द्र यादाओ आदि की आग लगने से 30 एकड़ गेहों की फसल जल कर खाक हो गई वहीं दूसरी और मदरपुर्थारा च्छेतर के महेन यादो सभा में मनीस, मल या स्वन्त यादो आदि किशानों का लगबग 3 एकड़ फसल जल कर खाक हो गई इन सभी किसारों का अपने खेतों में जली हुई फसल को देखकर रो रो कर बुरा हाल है वहीं किसारों का कहना है कि सरकार के द्वारा हम लोग को उचित मुआजा दिलाया जाए मौके पर पहुँचे जिला पंचाया छेत्र के बरहस मद्य के प्रत्याशी सत्रुधन सिंग विनेस वह उनके शहयोगी और ग्रामडे के द्वारा करी मसकत करते वे आग पर काबू पाने का प्यास किया जा रहा था किन्तों मामले की गम भीरता को देखते वे सत्रुधन सिंग विसेन ने आला अधिकारी वा फायर बिग्रेट को सूचना दी सूचना मिलते ही आला अधिकारी मौके पर पहुँचे साथ में फायर बिग्रेट के साथ आग पर काबू पाया गया बरहज SDM का बताना है कि जली हुई गिहों की फसल का सर्वे कराकर किसार भायों को उचित मुआज़ा दिया जाएगा